हेलो अबरिवान वल्कम टो माई चैनल आज फ्रेंड्स मैं आपको बिल्कुल ही नया डिजाइन बनाना सिखाऊंगी और हम इसे वूल से बनाएंगे आप इसे साड़ी और चुन्नी से भी बहुत ही इसली बना सकते हो तो देख लेते हैं यह डिजाइन कैसे बनेगा यह देखिए फ्रेंड्स इसके लिए मैंने यहां पे नाइन नंबर के निडल्स का मैंने यहां पे यूज किया है और सबसे पहले हम इसमें एक यहां पे स्लिप नोट लगा लेंगे एक नोट से ही हम इसकी स्टार्टिंग करेंगे फ्रेंड्स हम इसमें कोई भी फंदा नहीं डालेंगे एक नोट लगाके ही हम इसकी स्टार्टिंग करेंगे यह देखिए ऐसे आप इसमें एक नोट लगा लीजिए वीडियो को पूरा देखिए फ्रेंड्स एंड तक बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा आपके यह देखे ऐसे हम लपेट लेंगे यह देखे इससे हमारा क्या है सबसे इजी है फ्रेंड से फंदा बढ़ाने का तरीका यह देखे एक फंदा हमारे यहां पे बढ़ गया और हम इसको ऐसे बना देंगे एक के हमारे के टो हो गए पलट लेंगे धियां से देखिए फिर से अम एसे लपेट लेंगे और हमारा फंदा बढ़ गया पिछले बार का बढ़ा हुआ फंदा इसको भी हम ऐसे बना लेंगे अब फिर से देखिए थोड़ी से देर में आपको इसकी शेप नज़राएगी ऐसे लपेट लें गे और ऐसे हम इसमें फंदा बढ़ा लेंगे दोनों साइड से आपने बिल्कुल स्में बराबर फंदे बढ़ा नहीं हैं फिर से पलट लेंगे और इस साइड से फिर से हम एक फंद हैस में बढ़ा लेंगे, दोनों साइड हमने दो दो फंदे बढ़ा ली ई एक बीच का का कुझ का हमारा यहुआ सामने नोट से बनाया था बिल्कुल आपने उपर तक जितना भी आपको बड़े साइज गा बनाना है आपने इसी तरीके से इसको बनाना है यह देखिए लपेट लिया और फंदा हमारा बढ़ गया ध्यान से देखिए फिर से पलट लेंगे हर बार आपने दोनों साइड से एक एक फंदा इसमें बढ़ाना है यह देखिए अब हमारे हो गए दो तीन चार पाँच छे साथ फिर से हमने फंदा बढ़ आ लिया यह हो गए हमारे आठ द्यान से देखिएगा अब हमारे फ्रेंड्स आठ फंदे दोनों साइड बराबर है लेकिन हमने एक बीच की नोट लगाई थी तो इसलिए एक फंदा आप इसमें एक्स्टा रखे दोनों साइड फंदे रखने के बाद बीच के फंदे को आप काउंट मत करना दोनों साइड से बराबर फंदे हमने बढ़ाने है इस बार हमारे बराबर फंदे होगे दोनों साइड से चार चार फंदे देखिए दो तेन और यह चार और यह एक दो तीन चार इस साइड और एक हमारा यह सेंटर में बीच का, तो इसी तरीके से फ्रेंड्स आपने फंदे बढ़ाने हैं, चार-चार फंदे मेरे बढ़ गए, मैं दोनों साइड दस-दस फंदे बढ़ाऊंगी, दस इस साइड और दस उस साइड, जब तक मैं इसको बिलकुल इसी तरीके से ऐसे ही बना नहीं है, तो मैं इसे थोड़ा सा बना लेती हूँ, फिर मैं आपको उपर का दिखाऊंगी, इसी तरीके से बनाना है बिलकुल, ऐसे हम बना लेंगे, पलट लेंगे, और फिर से हम ऐसे लपेटने से ही, हम फंद आपना बढ़ा लेंगे, तो मैं इसे बना लेती हूँ, फि मैंने इस साइड बढ़ा लिए तोटल हमारे यहां पर 21 फंदे हो गए एक हमारा बीच सेंटर का है यह देखिए एक दो टीन चार पान छे साथ आठ नो दस और एक हमारा यह एक्स्ट्रा है 21 फंदे टोटल हमारे यह हो गई अब देखिए यहां से फ्रेंड्स मैं इसमें दू बना सकते हूं मैं इसमें एक और लगाऊंगे और दो फंदे का एक मैंने यहां पर कर लिया अब तक हम ने फंदे इसमें बढ़ाए थे लेकिन अब हम इसमें फंदे घटाएंगे द्यान से देखिए और जैसे फंदे फ्रेंड्स हमने बढ़ाए थे एक एक करके दोनों जितना भी आपको बड़ा छोटा बनाना है आप अपने इसाब से इसी तरीके से आप इसमें फंदे बढ़ा लीजिए इस साइड से फ्रेंड सम दो का एक नहीं करेंगे ऐसे पलटके हमने फंदा बढ़ाया था तो इसी तरीके से पलटके हम इसमें ऐसे फंदा इसमें हम गटाएंगे ये देखिए और अब उपर हमने एक कलर की दो रो ही बनाएंगे उल्टी साइड से हमने कलर लगाया एक रो हमारी उल्टी साइड से हो गई और एक हमारी सीधी साइड से हो गई यह देखिए सारे इपंदे हम ऐसे बना लेंगे दोनों साइड से हमने केक फंदा गटा लिया अब ध्यान से देखिए अब फिर से हम अपना रेड कलर लगाएंगे यह देखिए दो का एक करेंगे इस थ्रेड को अंदर कर लेंगे अब हम इससे बनाएंगे द्यान से देखिए तुड़ा साथ खेंच लेजीगा किनारे वाले इस थ्रेड को ताकि यह लूजना रही अब देखिए जैसे फ्रेंड से हमने शुरुवात की थी ऐसे ही हमारा इसकली का एंड होगा जैसे हमने फंदे बढ़ाए थे उसी तरीके से हम इसको गटाएंगे पलट लेंगे और फिर से दो का एक कर देंगे हमारी शेप बननी स्टार्ट हो गई है रेड की दोरों मैंने उतार ली अब फिर से मैं इस साइड से ब्लू किलर लगा लूँगे देखिए और फिर से हम इसमें अपना फंदा गटाएंगे फंदा गटाना आप मत भूलिए इस थ्रेड को अंदर कर लेंगे और अब हम इससे बनाएंगे इसे तरीके से फ्रेंड्स आपने इसको बनाना है मैं इसको थोड़ा सा बना लेती हूँ ऐसे ही दो दो रो बनाके आपने कलर चेंज करना है और दोनों साइड से एक एक फंदा हमने जैसे बढ़ाया था उसी तरीके से हमने इसमें गटाना है यह देखिए इसी उल्टी साइड से लगाया था स्रीडी साइड से भी हम बनाएंगे और ऐसे हम इसमें फंदा गटा लेंगे यह पूरी रो बनाके फिर से हम अपना कलर चेंज कर लेंगे और इसी तरीके से हम बनाएं देखिए हमारी शेप बनने लग गई तो मैं इसको बना लेती थोड़ा सा फिर मैं उपर का दिखाऊंगी इसका हम एंड कैसे करेंगे यह देखिए इस तरीके से दोनों साइड से केक फंदा गटाते हुए उपर मेरे यह चार फंदे बच गए हैं देखिए इसको भी मैं दो का एक कर दूंगे अब यह देखिए उपर मेरे पास यह तीन फंदे बच गए इस साइड से भी मैं दो का एक कर दूंगे यह देखिए लास्ट में ऐसे हम इसको गटा देंगे तो फ्रेंड्स जैसे हमने फंदे इसमें बढ़ाए थे बिलकुल इसी तरीके से हमने सारे फंदे गटा लिये हैं यह देखिए इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने देखिए हम इस तरीके से चार पार्ट बनाएंगे बिल्कुल सेम जितने भी आपने बड़े छोटे बनाने हैं आप देखिए इनको हम ऐसे रखेंगे दो हमारे यह होगे सिलाई करेंगे अभी हम इनकी और ऐसे तो फ्रेंड्स इनकी मैं सिलाई कर लेती हूँ बिल्कुल ऐसे ही हमने इनको सीलना है मैं यह सील लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाते हूँ सीलने के बाद इसकी लुक कैसी आई है फिर हम इसके बाहर का डिजाइन यह देखिए चारो पार्ट मैंने सेल दिये हैं अब इसके बाद फ्रेंड्स हम यहां से उपर का इसका चारो तरफ का डिजाइन बनाएंगे वह कैसे बनाएंगे देखिए उसके लिए हम फिर से इसमें हम फंदे डालेंगे इस चीज़ का ध्यान रखिए फ्रेंड्स जो भी आपने यह कलर लगाया हो फंदे हम फिर इस कलर के डालेंगे यह वाला जो हमने उपर लगाया है इस चीज़ का आप ध्यान रखिए यह देखिए सबसे पहले हम एक इसमें नोट लगा लेंगे जिसको फंदे डालने हाते आप अपने हिसाब से डाले एक हमारा नोट से हो गया यह देखिए दो तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नोग, दस, ग्यारा, बारा, तेरा और चोदा चोदा फंदे फ्रेंट्स मैं इसमें डाल लूँगे, चोदा फंदे डालने के बाद, यह देखिए, दो फंदे हम इसी कलर से बनाएंगे, ध्यान से देखिए, और यहां से जो भी आपने उपर कलर लगाया है, आप आगे के फंदे उससे ऐसे बना लीजिए, इसकी आप लगा लेजी, यह देखिए, बहुती आसान डिजाइन है, और दो फंदे मनीचे छोड़ दूँगे, एक और दो, और हम यहीं से वापस से मुड़ जाएंगे, फस्ट वाला उतार लेंगे, और यह पूरी रो, हम बना लेंगे, द्यांक देखिएगा, अब इस थ्रेड को हम पीछे करेंगे, और पीछे से ऐसे क्रोस करके, इसको आगे लेके आएंगे, इसको हम बनाएंगे उल्टा, द्यान से देखिए, और पीछे करके किनारे वाले को बनाएंगे हम सीधा, यह देखिए, इसको आप हमेशा सीधा ही बनाएगा, और इस साइ सैई से उतार लेंगे फिर से सदे थ्रेट को क्रॉस करेंगे और इस अबनाएंगे दोनों साइड से हमने से इसको क्रोस करना है यहां से हमारा जोल पड़ जाएगा और फिर से हम हैं दो फंदेों टो चोड़तेंगे हैं कि ध्यान से देखियगा इस वाले फंदे को आप बना भी सकते हो और ऐसे भी उतार सकते हो अब इसको पीछे करेंगे ध्यान से देखिए और पीछे से इसको आप ऐसे करना और इसको हम नीचे से लेके आएंगे इसको ऐसे करेंगे और इसको लेके आएंगे तो यहां पे पीछे से यह क्रोस हो जाएगा इसको उल्टा बनाएंगे किनारे वाले को हम निकल गया था मेरा इसको हम सिधा बनाएंगे यह देखिए यह दो फंदे हमारे बाउंडरी के चलेंगे इसको हम ऐसे करेंगे यह ऐसे बनाएंगे तो अपने आपी साइड से क्रोस हो जाएगा सारे फंदे फ्रेंड्स हम ये दो दो करके छोड़ लेंगे दो फंदे मैं ये इस बार छोड़ दूंगे ये देखिए और यहीं से वापस मुड़ जाओंगे ये देखिए फिर से देखिए फस्ट वाली पूटार लेंगे और फिर से हम ऐसे क्रोज करतेंगे ये दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे इसको पिछे करेंगे पिछे से इसको आगे लेके आएंगे ये देखिए आप हम क्या करेंगे ये सारे इफंदे बना लेंगे नीचे तक ध्याम से देखिए और इसी कलर से बनाएंगे ये देखिए यह हमारी छोटी शिकले बनके कम्प्लीट हो गई इस साइड से भी इस रो को उतार के मैं कम्प्लीट करूँगी फस्ट वाले को आप ऐसे ही उतार लीजिए इस साइड से मैंने इस रो को उतार के कम्प्लीट कर लिया है अब फिर से देखिए एक बार फिर से हम इसी प्रोसिस को रिपीट करेंगे यह देखिए दो फंदे हमने ले लिए और फिर से हम अपना रेड गलर है यह लगाएंगे और मैं नीचे तक बनाओ लिए और दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे और यहीं से वापसे मोड़ जाएंगे तो इसकली को भी मैं बिल्कुल फ्रेंड्स ऐसे ही बनाओंगी जैसे नीचे बनाई है यह देखिए इसको आगे कर लेंगे क्रोज करके एक फंदा मैंने उल्टा बना दिया इसको मैं सिधा बनाओंगी तो ऐसे हमारे किनारे की फिनिशिंग आएगी तो फ्रेंड्स मैं सारे इफंदे दो दो करके छोड़ लूँगी इसी तरीके से जैसे नीचे बनाई थी और यह सारे इफंदे मैं ब्लू कलर से नीचे तक बना दूँगी इस कली को मैं कंप्लीट कर लेती हूं फिर मैं आपको आगे का बताऊंगी यह देखिए यह कली भी मैंने बना के कंप्लीट कर ली है अब देखिए यह जो बीच वाली कली है यह हम एक सिंगल कलर से बनाएंगे जो color हमारा boundary का है ये उसी color से हम ये बनाएंगे तो देखे द्यान से देखिए इसमें थोड़ा सा change आएगा एक फंदा मैंने first वाला उतार लिया इसको हम ऐसे ही बनाएंगे और यहां से हम second वाले से हम एक फंदा बढ़ाएंगे एक फंदे के देखिए मैंने यहां पे दो फंदे बना लिये हैं एक फंदा हमारा बढ़ गया ध्यान से देखिएगा और यह नीचे तक सारे इस फंदे हम छोड़ देंगे बना लेंगे दो फंदे हम नीचे छोड़ देंगे ध्यान से देखिएगा देखे बड़ा वाफंदा भी हम बना लेंगे त्रड को पिछे करेंगे और इसको हम ऐसे सिधा बनाएंगे फिर से देखिए फस्ट वाले को उतार लेंगे यहाँ पे एक फंदा और बढ़ाएंगे एक बार बना दिया त्रेड पीछे करेंगे इसको एक बार और बना देंगे यह हमारा दूसरा फंदा बढ़ गया और इसको भी आप फ्रेंट्स ऐसे बैक साइड से उपर लेके चलिए आप देखिए दो फंदे हमने बढ़ा लिए द्यान से देखिएगा और दो फंदे मैंने फिर से छोड़ दिये ओपर से हम बढ़ाएंगे और नीचे की तरफ हम फंदा दो फंदे छोड़ देंगे इसकली को फ्रेंड्स मैं पुरी बना के दिखाऊंगे ताकि आपको को कोई भी दिकत ना आए बनाने में इसको हम सिधा बना लेंगे अब फिर से देखिए पस्टवाले को उतार लेंगे एक बार बना दिया पिछे करेंगे ये एक फंदे को हम दो बार बनाएंगे ये हमारा यहां पे तीसरा फंदा बढ़ गया और ये हमने दो फंदे और छोड़ दिये हैं शीथी साइड से इस रोकों में बना के कंप्लेट करूंगी किनारे वाला फंदा में सिधा बना लूं ये देखिए फस्ट वाला उतार लेंगे यहां से फिर से हम अपना फंदा बढ़ आएंगे एक बार बनाएंगे और यहां आया यह दो बार बना दिया और इसको हम ऐसे बैक साइड से उपर लेके जाएंगे यह देखिए फ्रेंड्स एक दो तीन चार चार बार हमने फंदे छोड़ लिए और हमने अपने उपर चार फंदे बढ़ा लिए दो फंदे और मैं इसी तरीके से बढ़ाऊंगे छे फंदे हम यहां पर बढ़ाएंगे बिल्कुल सेम तरीका है फंदे बढ़ाने का इसको हमेशा आप ऐसे सीधा बनाईए इससे क्या होगा फ्रेंड्स बहुत ही प्यारी ऐसे देखिए फिनिशिंग आएगी आपके किनारे की तो मैं इसमें दो फंदे और बढ़ा लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाऊंगे यह देखिए यहां मैं फ्रेंड्स मैंने च्छे फंदे बढ़ा लिये हैं और यह देखिए एक दो तीन चार पांच और च्छे यहां तक बारा फंदे मैंने छोड़ दिये यह देखिए एक, दो, तीन ये हमारे बड़े वे फंदे हैं और ये दो फंदे हमारे किनारी के हैं अब देखिए ये इस तरीके से हमारी लुकाई है अब देखिए फर्स्ट वाला उतार लेंगे ध्यान से देखिए जैसे फंदे बड़ाएं वैसे हम गटाएंगे ये देखिए दो का एक कर दिया अब देखेए फ्रेंट्स ये चार फंदे हमारे बड़े हुए हैं ये हमारा किनारी का है सोरी दो हमारे किनारी के हैं और ये एक, दो, तीन चार, पाँच ये हमारे बढ़े हुए फंदे हैं एक हमने गटा दिया, छे थे फैले बड़े हुए फंदे और दो हमारे किनारी के, और ये दो फंदे हम आगे से एड़ कर लेंगे, और हम यहीं से वापस मुड़ जाएंगे, ज्यान से देखिए, छे फंदे में से एक हमने गटा दिया, और दो फंदे आगे से एड़ कर लिए अब तक हम नीचे से छोड़ते आये थे, अब उपर से नीचे की तरफ जाएंगे अब फिर से देखिए, फस्ट वाला उतार लेंगे, यहाँ से दो का एक कर दिया एक फंदा हमारा और गट गया, चार फंदे हमारे बच गे, दो हमारे किनारी के, दो फंदे हमने पिछली बार एड़ किये थे और दो आगे से ले लेंगे उससे पहले देखे फ्रेंड्स अगर आपको गैप लगे तो ऐसे बीच में से फंदा उठा के ऐसे दो काई कर दीजी और हम यही से वापस से मुड़ जाएंगे इस तरीके से हम उपर से एक फंदा गटाएंगे नीचे से फंदा एक एड़ कर लेंगे फिर से देखिए फंदा उतार लिया फिर से हम यहाँ पर दो काई कर देंगे और यह जो रेड़ वाला है यह देखिए इसको आप ऐसे उपर की साइड लेके आएगा बैक साइड से हम इसको फ्रेंड्स बैक साइड से भी बहुती सफाई के साथ हम बना के इसे कंप्लीट करेंगे अब देखिए दो फंदे हमने फिर से लेने हैं तो ऐसे हम बीच में जे फंदा उठा के ऐसे दो काई कर देंगे दो काई करना आप मत भूलिएगा नहीं तो हमारा बीच में गयब आ जाएगा यहीं से वापस मूर जाएंगे तो देखिए फ्रेंड्स तीन फंदे मैंने गटा लिए तीन फंदे हम और गटाएंगे और एक दो तीन तीन जोड़े हमारे पीछे बचे हुए हैं तो इसी तरीके से मैं इसे बना लेती हूँ फिर मैं आपको आगेगा बताऊंगे देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से बीच वाली कली की हमारी शेप आई है यहाँ पे एक फंदा मेरा बचा हुआ है और दो फंदे लास्ट में बचे हुए हैं तो देखिए फिर से हम यहाँ पे दो का एक कर देंगे लास्ट वाला फंदा भी मैंने गटा लिया और रेड पट्टी को हम उपर लेके जाएंगे आप देखिए फ्रेंड्स जितने हमने फंदे डाल ले थी उतने फंदे हमारे हो गई हैं आप भी जितने फंदे बढ़ाओ उतने फंदे आपने गटाने हैं देखिए एक, दो, तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा और ये चोदा चोदा फंदे डाल ले थे चोदा इफंदे हमारे बापस हो गई हैं इस रोको में उपर तक बना लूँगे अब जो फ्रेंड्स हमने स्टार्टिंग में छोटी-छोटी कली बनाई थी इस साइड भी हम वैसी चोटी-छोटी दो कलिया बनाएंगे एक और दो अब देखिए ध्यान से देखिए दो फंदे हम बाउंडरी के लेंगे यहां से इसलिए फ्रेंड्स देखिए हम उपर लेके आए थे तो नहीं तो हमारा यहां से यहां तक उपर लंबा थ्रेड होता पिछे इसलिए हम आप साथ की साथ इसको लेके आएगा और यह देखिए जैसे हमने स्टार्टिंग की थी बिल्कुल ऐसे ही आपने ये बनाना है दो फंदे हम पीछे छोड़ देंगे यही से मुड़ जाएंगे यही देखिए आसे क्रोस करके ले लेंगे यही देखिए यही देखिए । जैसे यह सैड़से हमने बनाई थी इसी तरीके से हम इसको बनाएंगे एक बार फिर से देखें, फिर मैं इसको complete करके आपको दिखाऊंगे, यह देखें, दो हमने बना लिए, यहां से cross कर लेंगे, इसी तरीके से हम दो-दो फंदे छोड़ते हुए, उपर तक आ जाएंगे, यह दो फंदे फिर से छोड़ देंगे, तो मैं इसकली को बना लेती बिल्कुल सेम जैसे हमने नीचे बनाई थी इसी तरीके से हम यह आपे बनाएंगे मैं इसे बना लिते हूँ फिर मैं आपको दिखाऊंगे यह देखिए दो दो करके सारे इफंदे छोड़ दिये हैं अब यह सारे इफंदे जैसे हमने पहले बनाई थी इसी तरीके से हम ये नीचे तक बना लेंगे इसके बाद फ्रेंड्स आपने एक कली और बनानी है बिल्कुल सेम इसी तरीके से ये देखिए बहुत ही सुन्दर इसकी लुक आएगी इस साइड से भी मैं ये बना लोगी ये देखिए ये हमारी पूरी कम्प्लीट हो गई एक ये वाली कली और हम बनाएंगे इसकी में आपको स्टार्टिंग करके देऊंगी फिर मैं इसे कम्प्लीट करके दिखाऊंगी दो हमने ये आउटलाइन के रख लिए और यहां से ये देखिए फ्रेंड जब भी आप थ्रेड को क्रोस करोगे तो ऐसा हमारा सुई की तरह सिलता जाएगा और यहां पर गैप भी नहीं आएगा बिल्कुल भी यह देखिए फिर से हमने दूसरी कली की स्टार्टिंग कर दी दो फंदे फिर से छोड़ देंगे दो दो करते हुए मैं यह पूरी कली कम्प्रिट कर लूँगी दो दो फंदे छोड़ते हुए सारे फंदे छोड़ लेंगे और फिर हम सारे ही फंदे बना लेंगे तो मैं इ ये कली कम्प्लीट कर ली है, दो कली इससाइड बनी है, दो इससाइड बनी है और एक हमारी बीच में बनी है तो देखेए इस तरीके से इसकी लुकाएगी अब आपको क्या करना है ये देखे सारे इफंदे फ्रेंड समय से बंद कर लेंगे दो का एक किया वापस डालेंगे फिर से बंद करेंगे ये देखे वापस डालेंगे दो का एक कर देंगे ज्यादा टाइट हाथ से बंद मत करिएगा थोड़ा सा लूज लूज ही जैसा फंदा है उसको वैसे ही आपने बंद करना है थ्रड को खीचना नहीं है ये देखिए इस तरह के से फ्रेंड हम ये सारे फंदे बंद कर लेंगे तो ऐसे हमने फ्रेंड इसके चार पार्ट बनाने है अलग अलग पार्ट हमारे ये बनेंगे और फिर हम उप पर इनको जोड़ देंगे बिलकुँँ सेम जितने फंदे आपने इसमे डालोगे उतने ही फंदे आपने दूसरे पार्ट में भी डालने है ये देखिए यह हम अपना बिल्कुल यहां पे इसको ऐसे इसकी सिलाई कर देंगे यह देखे बिल्कुल हमारा यह प्रफेक्ट आया है इसको ऐसा आपने उल्टा ऐसे रखके और इस पार्ट को भी उल्टा करके और ऐसे आपने इसकी सिलाई करनी है बिलकुल हमारे ये corner से corner ऐसे हमारे ये मिलेंगे बिलकुल ऐसे हमारा ये सिल जाएगा ऐसे आजाएगा तो एक part F cherryण हमारा ये बना है मैं इसके तीन पार्ट और बनाऊंगी और तीनों side मैं इसके सिलाई कर दूंगी तो मैं पार्ट बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगे इसकी फाइनल लुक कैसी आई है, ये देखिए फ्रेंड्स बनने के बाद इस तरीके से इसकी लुक आएगी, बहुती प्यारा डिजाइन है और बहुती आसान है इसे बनाना, तो आप एक बार इसको जुरूर ड्राइ करना और फ्रेंड्स अगर आपको एडिजाइन थोड़ा सा भी पसंद आया है, तो प्लीज इसे लाइक कर लीजिए, चैनल पे नई हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नई जाइन के साथ, थेंक यू,